नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ शिवराज सेन्ग भारतिय रेलवे यात्रियों की सुवधा के लिए एक के बाद एक कई कदम उठा रही है सबसे पहले अगरतला रायधानी एकस्प्रेस में इन आद्रियों से लैस को जोड़े गए है सौंभार को आनंद ब्यार टर्मिनल से अगरतला रायधानी एकस्प्रेस नए तेज़स स्लीपर कोच के साथ रवाना हुई इसके साथ ही आराम दायक प्रेन यात्रा के अनुभव के एक नए युग की शुरुवात हो गई है। इन कोच की सभी इंट्रेंस डोर ऑटोमेटिक सेंट्रलाइजड है जिसे ट्रेन का गाड कंट्रोल करेगा। यही नई रेलवे स्टेशनों से ट्रेन तब तक चलना शुरू नहीं करेगी जब तक सभी दर्वाजे सही तरीके से बंद ना हो जाएं। कोच का अंडर फ्रेम औस्टेन नितिक स्टेनलेंस स्टील से बनाया गया है। इससे इसकी टिकावपन काफी ज़्यादा बढ़ गया है। कोच की शौचालयों को अधिक स्वच रखने के लिए इनमें बायो बैक्किम ट्वालेट लगाया गया है। इनमें फ्लेसिंग और बहतर तरीके से होने के साथ साथ पानी का भी कम इस्तेमाल होगा। यात्रियों को और अधिक सुवदा और आराम देने में ये बोगी एर सस्पेंशन से लेस है। सभी कोच में आटामेटिक फायर अलाराम और डिटेक्शन सिस्टम लगाया गया है। यात्रियों को सूचना पहुचाने के लिए सेंट्रलाजड पैसेंजर इन्फरमेशन कोच कम्प्यूटिंग इनुट सभी कोच में लगाई गई है। पी आई सी सी यू के जरिये पैसेंजर अनॉंसमेंट किया जाएगा है। ट्रेन आगे किस स्टेशन में पहुचेगी। कितना समय लगेगा इसकी पूरी जानकारी डिजटली मिलेगी। बतादे कि राज़धानी से बहतर कनेक्टिविटी स्ताफित हो पाएगी। बहतर विशेष्टाओं के साथ नए तेजस टाइप सिलीपर ट्रेन के कोच अबल दर्जे की यात्रा का अनुबब देंगे। लंबी दूरी की यात्रा के लिए इस आधुनिक तेजस स्लीपर टाइप ट्रेन की शुरूआत के साथ भारतिय रेल यात्रियों के लिए यात्रा अनुबब में एक ब्यापक बदलाव शुरू हो गया है। वारतिय रेलवे की योजना है कि साल 2021 में इंट्रीग्रल कोच फैक्ट्री और मौडर्ण कोच फैक्ट्री में 500 ऐसे तेजस स्लीपर कोच तैयार किये जाएं ताके लंबी दूरी वाली ट्रेनों की कोचों को चड़नों बद तरीके से बदला जा सका। इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट के लिए बने रही है बन इंडिया हिंदी के साथ।